हालो काईज, वेलकम डूट एक यहां सो यूटिव चैनल और कैसे आपने से बहुत सारे लोगों के कमेंड आते बाई लावा अगनी टू 5G स्मार्टफोन को पर्चेस कर ले या रियल मी 11 प्रो 5G स्मार्टफोन के इंडिया लॉंच का वेट करे दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन ज्यादा वेल्यू फ़र मनी रहेगा तो आज की स्टुडिय में आपके सारे डाउट्स और कंफिजन को दूर करने वालो करेंगे यहां पर दोनों स्मार्टफोन का कमपार्जन इन एक्जेक्ली में बताऊंगा कौन से डिपार्टबं में कौन सा स्मार्टफोन बेटर है आप के लिए कौन सा स्मार्टफोन बेटर रहने वाले आपने और इस ओपिनियान भी आप लोगे साथ में शेयर करूँगा जिए चली वीडियो स्टा ओट करते हैं तो फ्रेंट्स वीडियो स्टाउड कर लेते हैं, ऐसा से बात कर लेते हैं, यहां पर दोनों स्मार्टफोन की अवेबिलिटी के बारे में, तो लावा अगनी टू 5G स्मार्टफोन तो अलड़ी इंडियन मार्केट में लाउंच चुका है, एमेजोन पर आपको हर हफते में फ परचेस करना है, तो अब बिना टाइम वेज़ करें, फटा फट से यह दोनों स्मार्टफोन का कमपारजन को स्टाउट करते हैं, बिल्ड डिजाइन एंड फर्स्ट लुक के अगरम बात करें, तो लावा अगनी टूम में आप देखोगे, बैक में गलास है, सर्कुलर परचेस करें, निकीन लावा में आपको ग्लास बैक मिलता है, जबकि रियल में आपको पॉली कार्मेंट बैक देखने को मिलता है, तो यहां पर आपको थोड़ा डिफरेंस मिलता है, वैसे दोनों में से आपको किस का डिजाइन बेटर लगा, मुझे बताना नीचे कमेंट पर दिया गया है, RAM and ROM के अगर हम बात करें तो Lava Agni 2 में आपको एक ही विरेंट देखने को मिलता है, 8GB की RAM 256GB स्टोरेज के साथ में, जबकि Realme में आपका 128GB से बेस्ट रेंट स्टार्ट होगा, दिन आपको 256GB यहां पर देखने को मिलेगा, दोनों में Dual SIM का सपोर्ट है, SD Card Slot देखने को नहीं मिलता है, और दोनों में यहां पर आपको UFS 2.2 का Storage Type and LPDDR4X Solar Ram Type यहां पर दिया गया, Performance के अगर हम बात करें तो यहां पर भी दोनों में आपको Similar Type की Performance देखने को मिलती है, जो Lava Agni 2 है, यहां पर आपको बैक में Triple Air Camera का Setup मिलता है, 50 Megapixel का Primary Sensor, then 8 Megapixel का Ultra Virtual Camera, then 2 Megapixel का Macro Camera, जिबकि जो Realme का Smartphone है, यहां पर आपको बैक में Dual Camera का Setup मिलता है, 100 Megapixel का Primary Sensor है, यहां पर आपको OIS देखने को मिल जाता है, then 2 Megapixel का एक अलग से Sensor मिलता है, यहां पर आपको Ultra Virtual Camera देखने को नहीं मिलता है, Selfie Camera दोनों स्मार्टफोन पर आपको 16 Megapixel का यहां पर दिया गया है, तो Camera किसका बेटर रहेगा, तो Definitely Lava का जो Camera Performance है, Price Point के सबसे मैं कहूंगा Decent है, लेकिन आप Specially Primary Sensor की बात करोगे, स्मार्टफोन आपका Realme UI 4.0 पर यहां पर रन करता है, Lava में आपको Close to Stock Android वाल एक्स्पिरियंस यहां पर आपको देखने को मिलता है, आपको Close to Stock Android वाल एक्स्पिरियंस बेटर लगता है या Realme UI बेटर लगता है, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में, Sensor के अगर हम बात करें, दोनों स्मार्टफोन पर आपको सारे Sensor देखने को मिल जाते हैं, दोनों में यहां पर आपको In-Display Fingerprint Scanner का Feature मिल जाता है, Face Unlock का Feature है, दोनों में आपको 3.5 headphone jack का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता है, लेकिन Speakers के अगर हम बात करें, तो Lava में आपको Bottom Firing Single Speaker यहां पर दिया गया है, जिबकि Realme में आपको Dual Studio Speaker का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, बैटरी Life के अगर हम बात करें, तो दोनों स्मार्टफोन पर बैटरी और Fast Charging में हलका सी फरक है, लावा में आपको 47 HMG के आपको बैटरी मिल जाती है, 66 Watt का Fast Charging आपको डबे में देखने को मिल जाता है, जिबकि Realme के अगर हम बात करें, थोड़ी सी बड़ी बैटरी में ताब 5000 HMG के आपको बैटरी मिलती है, यहाँ आपको 67 Watt का Fast Charging आपको बैटरी के डिपार्टमेंट में Realme का स्मार्टफोन आपको स्लाइटली बेटर देखने को मिल जाता है, एस कंबेट तो लावा अगनी टू 5G स्मार्टफोन पे, तो यह था यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन का comparison, अब बात के लेते हैं सबसे important चीज़ के बारे में, क्या कुछ आपको exactly में दोनों स्मार्टफोन की price point देखने को मिलती है, लावा अगनी टू 5G स्मार्टफोन एक ही विरेंड में launch करा गया, 8GB की RAM, 256GB की storage, price point रखी गई है, अगर आप bank offer को यहाँ पर include करते हैं, तो effectively जो लावा अगनी टू आपको 20,000 रपे के आसपास देखने को मिल जाता है, जिबकि Realme 11 Pro 5G स्मार्टफोन की price point के अगर हम बात करें, तो वो 8 June को Indian market में launch होने वाले हैं, लीक्स के गर माने हैं, जो इसका base rend है, इंडिया में आपको 22-23,000 रपे के आसपास देखने को मिल सकता है, तो लावा अगनी टू डेफिनिटली चीपर option ही रहेगा, भाई, Realme वाले 20,000 रपे में मेरा निक्याल offer वगरा लगा के भी, अगर ये लोग लाते तो 22-23,000 रपे के आसपास ला सकते हैं, सबसे पहले बात के लिएते हैं, लावा यूजर्स के बारे में, तो लावा का phone उन लोग को लेना चीए, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको glass bag मिल जाता है, इन-hand feel अच्छा रहेगा, premium build quality देखने को मिलती है, base rend में आपको 256 GB की storage आपको देखने को मिल जाती है, उसी के साथ में close to stock Android वाल experience है, Indian brand यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, बहुत सार लोग कैसा रहते हैं न भाई, Chinese brand नहीं चीए, तो Indian brand देखने को मिल जाते है, and price point definitely Realme से आपको 2000 पर तो कम यहाँ पर देखने को मिलेगी, वो sure है, अब बात करते हैं Realme का smartphone किस को wait करना चीए, तो सबसे पहले तो यार आपको leatherish tap का back panel अच्छा लगते है, कुछ unique tap का design चीए तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते है, यहाँ पर आपको dual studio speaker का support देखने को मिल जाते है, उसी के साथ में यहाँ पर आपको जो camera जो especially जो primary sensor है, वो आपको OIS के साथ में मिल जाता है, better sensor के साथ में, यहाँ पर आपको slightly better battery life भी देखने को मिलने वाली है, तो यहाँ पर आप point के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हो, मेरे हिसाब से अगर आपको लावा लेना है, अगर आपको stock Android वाल experience चीए, Indian brand का phone चीए, तो definitely लावा 20,000 रुपे में unbeatable type की delay, लेकिन आप ऐसे हो भाई, मझे dual studio speaker का support बहुत ज़र्ज़र ज़रूरी है, camera में आपको primary sensor specially better चीए होई इसके साथ में, तो आप Realme के smartphone का भी wait कर सकते हो, Realme मैं again बुलूँगा, कि आपको लावा के comparison में offer लगा के भी लावा का 20 में मिलता है, वो 22,000 रुपे के आसपास ही देखने को मिलेगा, तो price point पे भी आपको 2000 रुपे के आसपास का difference देखने को मिलने वाला है, वैसे गया, आपने क्या अलड़ी लावा Agni 2 5G smartphone को ले चुके हो, यह Realme 11 Pro 5G smartphone का wait करो, आपके साब से दोनों मैं से कौन सा बेटर smartphone है, मुझे बताना नीचे comments में, सब्सक्राइब करें करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मैं मेलता आप से क्लिके सीगों फुडियो में, चुप तक के लिए, हैंक्यू!